दोस्तों, आप परेशान हो चुके हैं, आपको खतरा है कि आपका डिवाइस कहीं हैक तो नहीं हो चुका है, किसी ने आपका डिवाइस हैक तो नहीं कर लिया है, या फिर आपकी कोई बातें तो नहीं सुन रहा है, क्योंकि आपके डिवाइस में आ रहा है यहाँ पे Green Dot. अभी तो मेरे डिवाइस में नहीं आ रहा है, किस कंडीशन में आता है वो भी बताऊंगा। अगर आपके डिवाइस में आ रहा है तो क्यों आ रहा है, उसको रिमूव कैसे करेंगे, पूरा आपको मैं डिटेल में बताऊंगा। तो आप परेशान हो रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे कि नहीं यार Green Dot आ रहा है, तो आपको मैं बता दूं Green Dot जब आता है ना तो कुछ कंडीशन में आता है। अगर वो सब कंडीशन जो है बंद रहेंगी तब भी आपका Green Dot आ रहा है तो आपका डिवाइस समझ लो किसी ने हैक किया है, आपकी कोई बातें सुन रहा है। हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही बात बोल रहा हूँ। अगर आपका डिवाइस हैक हो चुका है ना, अगर आपका किसी ने डिवाइस हैक कर लिया है और आपके डिवाइस में कंटिन्यूसली Green Dots ऊपर शो हो रहा है, तो मतलब कि आपकी, आप जो भी बातें कर रहे हैं तो आपके माइक के थ्रू, आपके फ़ोन के थ्रू जो है वो बंदा आपकी बातें सुन रहा है। हंड्रेड परसेंट आप किसी को कॉल कर रहे हैं तब भी आपका बंदा, वो बंदा आपकी बातें सुन रहा है। तो आज मैं आपको ये सब क्लियर करने वाला हूँ कि Green Dot कब आता है और इसको कैसे रिमूव करें। अगर रिमूव नहीं हो रहा है तो मतलब कि आपका डिवाइस हैक है, उसको आप अनहैक्ड कैसे करेंगे वो भी मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए आज का वीडियो यहाँ पे शुरू करते हैं। सो दोस्तों, किस कंडीशंस में आता है, जैसे कि मैं यहाँ पे अपना फ़ोन का कैमरा यहाँ पे ऑन करता हूँ। जैसे कि एंड्रॉयड ट्वेल्व अपडेट आने के बाद जो ये फीचर हर एक, अ, एंड्रॉयड डिवाइस में डाल दिया गया था कि जब आप, अ, अपना कैमरा ऑन करेंगे तो आप जैसे कैमरा ऑन हुआ ऊपर जो है आपका Green Dot यहाँ पे शो हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे शो हो रहा है। मतलब कि आपके डिवाइस में जब कैमरा ऑन होता है ना, तो कैमरा ऑन होने के साथ जो है प्राइवेसी के रिलेटेड है। जैसे कैमरा ऑन होगा तो आपका Green Dot शो हो जाएगा, मतलब कि आप अपने फ़ोन से किसी किसी की फ़ोटो कैप्चर कर रहे हैं, थर्ड पार्टी की फ़ोटो कैप्चर कर रहे हैं, मतलब कि किसी की वीडियोस बना रहे हैं आप, ठीक है, तो यहाँ पे Green Dot दिखता है। या फिर किस कंडीशन में जब आप अपने फ़ोन का जो है कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे ऑन करते हैं, नहीं सॉरी वॉइस रिकॉर्डिंग यहाँ पे ऑन करते हैं। जैसे मैं वॉइस रिकॉर्डिंग यहाँ पे ऑन करूँगा तो वॉइस रिकॉर्डिंग ऑन करते ही ऊपर Green Dot का ऑप्शन यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे आना स्टार्ट हो गया है। मैं बैक आ जाऊंगा, बैक आने के बाद ही मेरा Green Dot यहाँ पे दिख रहा है ऊपर, जैसे कि आप यहाँ पे देखते हो Green Dot यहाँ पे मुझे दिख रहा है। मतलब कि अभी म-, कई बार क्या होता है, अपनी रिकॉर्डिंग बंदे ऑन कर देते हैं, उनको याद नहीं रहता है, वो फ़ोन को लॉक लगा देते हैं, फिर वो देखते हैं कि यार फ़ोन को अनलॉक करते हैं, वो यार Green Dot आ रहा है, ये कैसे आ रहा है। इससे क्या आपका समझ लो कि आपका जो है वॉइस रिकॉर्डिंग ऑन है, आप इसे जाके बंद कर लीजिए, ठीक है। तो आधों को तो पता है, लेकिन किसी की ये बंद रहती है, मान लो कि यहाँ से मैंने इसे बंद कर दिया, ठीक है, मैं इसे यहाँ पे बंद कर देता हूँ, कॉल रिकॉर्डिंग, वॉइस रिकॉर्डिंग मैंने बंद कर दी। फिर मैं बैक आया, देखता हूँ यहाँ पे मेरा Green Dot यहाँ पे हट चुका है। मतलब कि ये जब आपके डिवाइस में, अ, आपका कैमरा और आपके जो माइक है वो एक्सेस करता है, वो वर्क करता है ना, मतलब कि आपका कैमरा वर्क कर रहा है या फिर आपका बैकग्राउंड में जो है आपका माइक वर्क कर रहा है, फ़ोन का जो माइक रहता है ना वो वर्क कर रहा है, उस कंडीशन में जो है आपका यहाँ पे green Dot आता है, सिक्योरिटी पर्पस के लिए है। अगर आपका डिवाइस हैक किया गया, किसी ने हैक कर लिया है, मान लो किसी को आप फ़ोन देते हैं तो वो आपको कोई एप्लीकेशन आपके फ़ोन में डाउनलोड कर देता है, वो एप्लीकेशन वो आपको यहाँ पे शो नहीं होती है आपके डिवाइस में। वो यहाँ पे आप देखेंगे यार यहाँ पे तो एप्लीकेशन शो नहीं हो रही है आपका डिवाइस, और आप देख रहे हैं कि आपका वॉइस जो रिकॉर्डर है वो भी बंद है, आपका कैमरा भी बंद है, फिर भी आपको यहाँ पे green Dot यहाँ पे दिख रहा है। उस कंडीशन में आपने क्या करना है, अब यहाँ पे आपने ध्यान से देखना है। पहला जो है आप अपने फ़ोन को हार्ड रीसेट कर सकते हैं, मतलब कि आपने डिवाइस को आपने फुली जो है हार्ड फैक्ट्री रीसेट कर लेना है, मतलब पूरा डिवाइस को फॉर्मेट मार लेना है। अगर आप चाहते हैं कि अगर आपके डिवाइस में बहुत सारा डाटा है और आप नहीं चाहते कि यार आपका डाटा फिर दोबारा से ख़त्म हो जाएगा, आपको डाटा सेव करना पड़ेगा, आपको प्रॉब्लम आएगा, आपका कॉन्टैक्ट उड़ जाएंगे, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या करना होगा आपको, आप एक चीज़ ट्राई करेंगे, सेटिंग्स वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाएंगे ना, तो उससे पता चल जाएगा कि आपके डिवाइस में कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन ऐसी इंस्टॉल्ड है जो आपके डिवाइस को हैक करके बैठी हुई है। वो आपने कैसे पता करना है, मैं आपको सिंपल मेथड यहाँ पे बताऊंगा। अगर ये वर्क नहीं करता उसके बाद क्या करना है वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद आपने जाना है ऐप्स वाले सेक्शन में, जैसे कि ऐप्स का सेक्शन दिखता है ना, हर एक Android डिवाइस में ऐप्स का सेक्शन यहाँ पे दिखता है। तो यहाँ पे फिर आपने वो ऐप, यहाँ पे सारी एप्लीकेशन यहाँ पे चेक करनी है। अगर आपको कोई लगे कि ये वाली एप्लीकेशन तो यार मैंने अपना इंस्टॉल नहीं की है, उसको आपने अनइंस्टॉल कर देना, क्योंकि यहाँ पे सारी एप्लीकेशन शो हो जाती है। मान लो कि अगर आपको वो एप्लीकेशन नहीं दिखती है, या फिर टॉप में आपको एक ऐसी एप्लीकेशन दिखती है ना, जैसे इसके आइकन जैसे कि ए जी एप्लीकेशन है, ये वाली एंड्रॉयड है, ए आर एम ओ जी है, इसका जो है आइकन आपको शो हो रहे हैं, हो रहे हैं ना। लेकिन अगर आपके डिवाइस में हैक हैक्ड एप्लीकेशन इंस्टॉल होगी ना, तो यहाँ पे आइकन शो नहीं करेंगे, ओनली यहाँ पे लिखा आएगा, कुछ भी हो सकता है वो, या व्हाट्सएप लिखा आएगा, या फिर कुछ कुछ भी, मतलब कि हैक किया गया, मतलब आपके आइकन शो नहीं होंगे। तो आपने क्या करना है, सिंपली जाके उसे यहाँ से अनइंस्टॉल कर देना है इस तरह, ठीक है, अनइंस्टॉल कर देना है। उसके बाद आपका डिवाइस जो है अनहैक्ड हो जाएगा और आपका यहाँ पे green Dot यहाँ पे हट जाएगा। अगर इस कंडीशन में भी नहीं हट रहा है तो आपको लास्ट में जो है हार्ड रीसेट करना पड़ेगा आपका डिवाइस, उसके बाद जो है आप वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा, ठीक है। बाकी समझ में आया वीडियो तो कमेंट कीजिए, अगर आपको और दिक्कत आ रही है फिर भी कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करूंगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।